हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? आप सबका स्वागत है एक और खतरनाक सी वीडियो में। और गाइस आप देख सकते हो हम माउंट चिलियाड पर चढ़ रहे हैं, वो भी साइकिल के साथ। मैंने बहुत बार कोशिश करी है पर आज तक मैं एक बार भी पूरा माउंट चिलियाड नहीं चढ़ पाया। पर आज लगभग हम टॉप तक आ चुके हैं। सामने वो टॉप हमें दिखाई दे रहा है, बस थोड़ी सी साइकिल और चलानी है और हम पहुंच जाएंगे माउंट चिलियाड पर। पर मैं अभी थोड़ा थक चुका हूँ, तो यहाँ पर खड़े होके हम लॉस सैंटोस के व्यू भी देख सकते हैं। तो थोड़ी देर में यहाँ पे सांस ले लेता हूँ, जब तक आप यहाँ के व्यू देखो कितना ज्यादा बढ़िया यहाँ से लगता है हमारा लॉस सैंटोस। एक सेकंड, वहां पर क्या चल रहा है? वहां पर कुछ ना कुछ तो अजीब सा हो रहा है। रुक जाओ, मुझे जाकर चेक करने दो यहाँ पर क्या चल रहा है। ये मशरूम यहाँ पर कैसे उग रहे हैं और ये पत्थरों के बीच ये अंडा कौन सा पड़ा है और इस अंडे में से ये लाल कलर की रेडिएशन क्यों निकल रही है? अरे किसका अंडा है ये? इतना बड़ा अंडा मुर्गी का तो नहीं होता, कहीं ये डायनासोर का अंडा तो नहीं? नहीं, पर डायनासोर तो हजारों साल पहले मर गए थे। मुझे लगता है ये मुर्गी का है, पर कोई बड़ी मुर्गी का अंडा होगा। किसी का भी अंडा हो, अपने को क्या है, मैं तो इसको घर पर लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि गाइस आज तक किसी ने इतना बड़ा अंडा नहीं देखा, तो मैं इसको अपने घर पर जाकर सजाऊंगा, बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। चलो फटाफट से चलते हैं। तो गाइस अभी ये अंडा तो मैंने ले लिया है, पर मुझे लगता नहीं है मैं इस अंडे के साथ माउंट चिलियाड चढ़ पाऊंगा, क्योंकि ये सही में बहुत ही ज्यादा भारी है। इसका मतलब आज भी हम माउंट चिलियाड के ऊपर नहीं पहुंच पाए टॉप पे, पर हम एक दिन जरूर पहुंच जाएंगे। पर अभी हमें ये अंडा अपने घर तक पहुंचाना है, वो भी बिल्कुल सेफली। तो चलो फटाफट से चलते अपने घर पर और इस अंडे को वहां पर सजा के रखते हैं। और अगर मन हुआ तो मैं इसको खा भी लूंगा, वो तो घर पे जाकर पता चलेगा। चलो फटाफट से चलते हैं घर पर। तो गाइस मैं जब से घर पर आया हूँ तब से मैं इस अंडे को घूरे जा रहा हूँ और मुझे ये अंडा थोड़ा अजीब लग रहा है, तो इसको घर पे रखने से तो खा ही लेते। तो यहाँ पर हमारा फ्राइंग पैन बिल्कुल तैयार है और इस अंडे को हमने इसके ऊपर रख दिया है। बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। अब हम बस इसका वेट करेंगे ताकि हम इसको खा पाए। जब तक गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि लॉस सैंटोस का मौसम बहुत ही बढ़िया है और ये अंडा तो उससे भी खतरनाक है। एक सेकंड, ये क्या, ये ये क्या हो रहा है? ये तो अंडे टूटने की आवाज आ रही है, इतनी तेज आवाज क्यों आ रही है इसमें से? अरे ये क्या हो रहा है? ये ये क्या चल रहा है? ये क्या चल रहा है यहाँ पर? अरे मेरे किचन में तो आग लग जाएगी, बचाओ! अरे मैं क्या करूं, मैं क्या करूं? अरे गाइस ये क्या, वो अंडा तो टूट चुका है, आधा अंडा टूट गया, पर ये हुआ क्या? इसमें से क्या निकला? क्या?
हा हा हा, बहुत बहुत शुक्रिया लड़के, तूने मुझे आजाद कर दिया।
ये, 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 ये क्या चीज है?
800 साल से मैं उस अंडे के अंदर कैद था, पर आखिरकार मैं उस अंडे से बाहर आ गया। हा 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 हा।
कौन हो तुम और तुम यहाँ पर क्यों आए हो?
800 साल पहले मैंने इस लॉस सैंटोस पर अटैक किया था, पर कुछ लोगों ने जादू टोना कर कर मुझे अंडों में बंद कर दिया। अब मैं वापस आ चुका हूँ और मैं इस पूरे लॉस सैंटोस को खत्म करके रहूंगा।
अरे ये क्या कर दिया मैंने? इस खतरनाक से वुल्फ का अंडा तोड़ दिया।
और मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट भी लाया हूँ।
कौन सा गिफ्ट?
अगर तुम्हें लगा था मैं अकेला आऊंगा तो अपने आसपास देखो।
अरे ये क्या, यहाँ पर तो ये बहुत सारे अंडे आ चुके हैं, ये क्या हो रहा है?
ये मेरी पूरी की पूरी वुल्फ आर्मी है और इन सबको मैं बाहर निकलने वाला हूँ। वुल्फ आर्मी आ जाओ, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है।
अरे ये क्या, यहाँ पर तो बहुत सारे वुल्फ आ गए, भागो।
रुक जाओ, मैं तुम्हें अभी नहीं मारूंगा क्योंकि तुमने मुझे वापस जिंदा किया है, तो मैं तुम्हें मौका देता हूँ, लॉस सैंटोस छोड़ के भाग जाओ, वरना मैं इस पूरे लॉस सैंटोस को खत्म कर दूंगा और साथ में तुम्हें भी। मैंने तुम्हें मौका दे दिया, बाद में मत बोलना तुम्हें चांस नहीं मिला। अब मैं जाके पूरे लॉस सैंटोस को तबाह करूंगा। हा, हा, हा। ये लॉस सैंटोस अब पूरा का पूरा जल के राख हो जाएगा क्योंकि वुल्फ आ चुका है इन सबको खत्म करने। आ, आ।
अरे गाइस ये मैंने क्या कर दिया? मैंने उस अंडे को खोल के उस खतरनाक से वुल्फ को बाहर निकाल दिया और फिर उसने अपनी पूरी आर्मी को, और अब वो पूरे लॉस सैंटोस को खत्म कर देंगे। अब क्या होगा मुझे समझ नहीं आ रहा, क्या करें क्या करें। तो गाइस मुझे तो बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है, इसलिए मैं सारा सामान पैक वैक करके मैं जा रहा हूँ ये लॉस सैंटोस छोड़ के। यहाँ पर रहने का बिल्कुल भी मतलब नहीं है, वरना वो वुल्फ मुझे भी मार देगा क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो फटाफट से यहाँ से निकल लेते हैं, जल्दी से टैक्सी बुलाता हूँ और यहाँ से निकलते हैं।
इसका मतलब तुम लॉस सैंटोस छोड़कर जा रहे हो।
कौन बोला? ओए ये कौन है?
मैं कौन हूं उससे फर्क नहीं पड़ता, फर्क ये पड़ता है तुमने क्या कर दिया।
अरे मैंने क्या किया?
तुमने उस खतरनाक से इविल वुल्फ को उस अंडे से बाहर निकाल दिया जो कि मेरे दादा के दादा के परदादा ने उनको अंडे में डाला था ताकि लॉस सैंटोस को बचा पाए।
अरे मेरे से गलती हो गई, मैं क्या करूं? सॉरी, मैं जा रहा हूँ।
नहीं, तुम कहीं नहीं जा सकते, तुमने ये गलती करी है, सुधारनी भी तुमको पड़ेगी।
अरे पर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो नॉर्मल सा इंसान हूँ और उसने मुझे मौका दिया है लॉस सैंटोस छोड़ने का, मैं जा रहा हूँ।
अच्छा ठीक है, तुम जाओ, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, पर याद रखना तुम जहां पर भी जाओगे एक टाइम बाद ये वहां पर भी आएगा। पहले लॉस सैंटोस खत्म करेगा, फिर सारी की सारी दुनिया, और तुम दुनिया के बाहर नहीं जा सकते, याद रखना।
अरे तो मैं क्या कर सकता हूँ यार, इसमें मेरी क्या गलती है?
तुम्हारे पास शक्ति नहीं है मैं मानता हूँ, पर तुम मेरी मदद कर सकते हो एक शक्तिशाली वुल्फ बनने में।
क्या? वो कैसे?
मेरी बात सुनो, मुझे पता है तुम पहले एवेंजर्स के साथ बहुत काम कर चुके हो, तो तुम्हें बस मेरा साथ देना है दुनिया का सबसे खतरनाक वुल्फ बनने में, और फिर मैं उस एविल वुल्फ को हरा दूंगा।
अरे पर मैं क्या कर सकता हूँ?
अभी बताता हूँ तुम क्या कर सकते हो। मेरे पास आओ।
हाँ बोलो।
अब झुक जाओ।
झुक जाओ? क्या करने वाले हो?
हम नम नम नम, ए, मुझे क्यों खा रहे हो? हम नम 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 नम।
ये मुझे खा गया, मुझे खा गया।
चुप रहो, मैं तुम्हें खाया नहीं हूँ, बस मैंने तुम्हारी बॉडी मेरी बॉडी के अंदर डाल दी। मेरे पास ऐसी शक्तियां हैं इसलिए मैंने ये किया।
अरे तो मैं बाहर कैसे निकलूंगा?
जब तुम मुझे एक खतरनाक से वुल्फ में अपग्रेड कर दोगे तुम अपने आप बाहर निकल जाओगे। अब चलो हमें जाके अपग्रेड होना है।
अच्छा ठीक है, तो गाइस अभी जो हमने कांड किया था इतना बड़ा, हमको सबका सब ठीक करने के लिए इस वुल्फ को अपग्रेड करना पड़ेगा दुनिया के सबसे खतरनाक वुल्फ में। तो चलो फटाफट से चलते हैं, अपग्रेड होते हैं खतरनाक से वुल्फ में। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम उस इविल वुल्फ को कैसे भी करके हरा के रहेंगे। और अगर आप मेरा साथ देना चाहते हो तो फटाफट से comment में लिख दो। आपको comment लिखना पड़ेगा अपग्रेड फास्ट। अगर आप ये comment करोगे तो हम जल्दी जल्दी अपग्रेड होने वाले हैं, इसलिए जल्दी जल्दी comment कर दो और हम जाने वाले हैं फुल स्पीड में अपग्रेड होने।
उड़ी बाबा, तुम दोनों का स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। मेरे पास है टोटल तीन बर्गर और इन तीन बर्गर में से दो बर्गर में जहर है और एक बर्गर में अपग्रेड होने की पावर। तो तुम दोनों को डिसाइड करना पड़ेगा तुम्हें कौन सा बर्गर खाना है, जहर वाला या अपग्रेड होने वाला।
मुझे अपग्रेड होने वाला खाना है।
हाँ तुम मुझे क्या बता रहे हो, इन तीनों में से जो बर्गर तुम्हें लगता है अपग्रेड होने वाला है उसको खा लो।
और अगर मैंने जहर वाला खा लिया तो क्या होगा?
ओ हो हो, वो तो अक्खी दुनिया को पता है, अगर तुमने जहर वाला बर्गर खा लिया तो तुम <laughs>
इसका मतलब मैं मर जाऊंगा।
हाँ तुम मर जाओगे। तो चलो जल्दी जल्दी खा लो। और याद रखना, अगर दूसरे जने ने पहले जने से पहले वो अपग्रेड वाला बर्गर खा लिया तो दूसरे वाले को जहर वाला खाना ही पड़ेगा। मतलब आज तुम दोनों में से कोई एक ही जिंदा जाने वाला है।
मैं जिंदा जाऊंगा, ये कुत्ता मेरे सामने कुछ नहीं है।
पहली बात तो मैं कुत्ता नहीं, मैं वुल्फ हूँ और जीतूंगा तो मैं ही।
ओहो बहुत बढ़िया, जल्दी डिसाइड करो।
तो गाइस हमें जल्दी से डिसाइड करना पड़ेगा इन तीनों में से बर्गर कौन सा खाया जाए जो कि अपग्रेड वाला होगा। गाइस मुझे तो कुछ आइडिया नहीं है, अगर आपको पता है कि कौन सा बर्गर हो सकता है अपग्रेड वाला तो फटाफट से comment करके बता दो, फर्स्ट सेकंड या फिर थर्ड। आपको क्या लगता है फटाफट से comment करके बता दो, क्योंकि मुझे तो कुछ समझ नहीं ना क्या खाना चाहिए। और अगर मैंने गलत बर्गर खा लिया तो मैं इधर ही मर जाऊंगा।
रुक जाओ, मैंने सोच लिया है मैं कौन सा बर्गर खाऊंगा।
क्या इतनी जल्दी?
हाँ कुत्ते, मुझे इतनी देर सोचने की जरूरत नहीं है।
अरे बोला ना मैं कुत्ता नहीं, मैं वुल्फ हूँ।
हाँ हाँ सेम चीज ही होती है।
हाँ तो बताओ तुम कौन सा बर्गर खाओगे?
अभी बताता हूँ। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में से निकला धागा, चोर निकल के भागा। मैं ये वाला बर्गर खाऊंगा। अम नम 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 नम। अरे ये क्या हो गया?
अरे काइजर, इसने ये बर्गर खाया और ये तो इधर ही मर चुका है, मतलब वो जहर वाला बर्गर था।
हो हो हो, उसने तो बर्गर खा लिया, अब तुम्हारी बारी बच्चे, कौन सा बर्गर खाना चाहोगे?
अरे काइजर, कौन सा बर्गर खाया जाए, फर्स्ट या थर्ड? फर्स्ट या थर्ड? जल्दी जल्दी comment करके बता दो क्योंकि मुझे तो समझ नहीं ना। रुक जाओ, मैंने सोच लिया है, मैं ये वाला बर्गर खाने वाला हूँ। मुझे नहीं पता, मुझे इसमें से फीलिंग आ रही है ये अच्छा ही होगा। तो काइजर, अगर आप चाहते हो हमारा लक अच्छा हो और ये अपग्रेड होने वाला बर्गर हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और comment में लिख देना गुड लक टू वुल्फ, क्योंकि मुझे बहुत ही ज्यादा जरूरत है। तो जल्दी जल्दी गुड लक लिख दो और हम इसको खाने वाले। प्लीज अपग्रेड वाला होना चाहिए, प्लीज प्लीज प्लीज। अम नम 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 नम। और ये क्या गाइस, आप देख सकते हो ये वाला बर्गर तो अपग्रेड होने वाला ही बर्गर था।
बहुत बढ़िया बच्चे, तुम जहर वाले बर्गर से बच गए।
अरे थैंक यू अंकल। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम वो जहर वाले बर्गर से बच चुके हैं और हम अपग्रेड हो चुके हैं खतरनाक से नए नए वुल्फ में। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। फटाफट से comment करके बता दो ये वुल्फ आपको कैसा लग रहा है। मुझे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। पर गाइस अभी हमारा सबसे पहला अपग्रेड है, इस अपग्रेड से हम उस इविल वुल्फ को नहीं हरा सकते और लॉस सैंटोस को तो बिल्कुल नहीं बचा सकते। तो अगर हमें पूरे लॉस सैंटोस को बचाना है तो हमें और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा। तो फिर बिना किसी देरी के चलते फटाफट से अपग्रेड होने। और अगर आपने अभी तक फास्ट अपग्रेड comment नहीं किया तो जल्दी जल्दी कर दो, क्योंकि लॉस सैंटोस को बहुत ही जरूरत है हम सबकी। तो जल्दी जल्दी comment कर देना और हम चलते हैं अपग्रेड होने। तो गाइस मैं निकला तो था अपने आप को अपग्रेड करने, पर मुझे पता चल चुका है यहाँ पर चल रहा है एक खतरनाक सा ऑक्शन, जहां पर हम ये खतरनाक सा वुल्फ खरीद सकते हैं। ये देखो ये कितना ज्यादा खतरनाक है, और साथ में ये पांडा और हाथी भी मिल रहे हैं, पर मुझे उनसे मतलब नहीं है, मुझे सिर्फ वो वुल्फ खरीदना है।
मित्रों, तुम सबका स्वागत है इस खतरनाक से ऑक्शन में। और आज के ऑक्शन में इन तीनों को हम बेचने वाले, जो भी सबसे ज्यादा पैसा देगा उसको सारा का सारा मिलेगा। अगर तुम्हें चाहिए हाथी, पांडा या ये कुत्ता तो तुम्हें बस बहुत सारा पैसा लगाना पड़ेगा। ठीक एक घंटे बाद यहाँ पर इसी जगह पर ऑक्शन होगा। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, फटाफट से अपना पैसा निकालो और एक घंटे बाद यहाँ पर आ जाना। Bye bye.
तो गाइस सर आपने सुन लिया है, एक घंटे बाद यहाँ पर ऑक्शन होने वाला है और उसके लिए हमें बहुत सारा पैसा चाहिए होगा अगर हमें उस खतरनाक से वुल्फ को खरीदना है तो, क्योंकि यहाँ पर ये लोग मुझे बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन लग रहे हैं और इनके पास बहुत पैसा है, पर मेरे पास तो एक रुपया भी नहीं है। तो हमें सबसे पहले कोई तरीका सोचना पड़ेगा बहुत सारे पैसे कमाने का।
उसके बाद ही हम इस वुल्फ को खरीद पाएंगे उस ऑक्शन में। बाकी पांडा और हाथी तो मुझे चाहिए नहीं, तो अगर आपके पास कोई आइडिया है तो फटाफट से comment करके बता दो। तब तक मैं भी कुछ सोचता हूँ, क्या पता कुछ मिल जाए। तो गाइस उस ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए हमें चाहिए बहुत सारा पैसा, इसलिए हम जाने वाले हैं ये खतरनाक सा बैंक लूटने, क्योंकि और कोई तो हमें पैसे देने नहीं वाला, सिर्फ ये बैंक वाले दे सकते हैं। तो अभी टाइम आ चुका है इस बैंक में घुसने का और इन सबको बताने का कि हम लोग आ चुके हैं। गार्ड कहां पे, तेरी तो ये ले। इस गार्ड को तो हमने मार दिया, सबके सब नीचे बैठे ना, कोई भी हिला तो गोली मार दूंगा जैसे इसको मारा।
अरे ये तो कुत्ता है, कुत्ता है।
अरे कुत्ता किसको बोला, तेरी तो मैं वुल्फ हूँ, वुल्फ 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 वुल्फ। ये सब के सब लोग मुझे कुत्ता समझते हैं, पर मैं एक वुल्फ हूं, इनको बताना पड़ेगा। ओ अंकल, पुलिस वुलिस बुलाई तो सीधा गोली मार दूंगा। चलो गाइस फटाफट से चलते हैं, यहाँ पर अपन को थोड़ी सी हैकिंग करनी पड़ेगी। तो गाइस यहाँ पर हमें बस ये थंब प्रिंट मैच करवाना है, जो राइट में आ रहा है बस इसको हमें मैच करवाना है, और उसके बाद हमारा हैक हो जाएगा कंप्लीट और हम इसके अंदर घुस जाएंगे। तो फटाफट से वो कर लेते हैं। और गाइस यहाँ पर हमारा फिंगरप्रिंट करवाते हैं फटाफट से मैच। और गाइस यहाँ पर हमारा हैक सक्सेसफुल हो चुका है। अब ये बस गेट खुल चुका है, फटाफट से अंदर घुस जाते हैं। वैसे तो मैं उनको मार के उनको बोलता ना तो वो भी खोल देते, पर हैकिंग करने में अलग ही मजा है। पहली बार किसी वुल्फ ने यहाँ पर हैकिंग करी होगी और आप देख सकते हो यहाँ पर कितना सारा गोल्ड पड़ा है। तो फटाफट से इसको डाल लेते हैं। आते जाओ आते जाओ, मुझे पता है वो वुल्फ बहुत ही ज्यादा महंगा बिकने वाला है, इसलिए मुझे सारा का सारा गोल्ड कैश जो भी मुझे सब का सब लूटना पड़ेगा। हम कैसे भी करके उस ऑक्शन में नहीं हार सकते, वो हमें वुल्फ का सूट चाहिए कैसे भी करके। जल्दी जल्दी सारा का सारा गोल्ड यहाँ पर डाल लेते हैं। आते जाओ आते जाओ, और ये हो गया गोल्ड खत्म। इस तिजोरी में तो नहीं जा सकता, पर बाहर और भी बहुत सारा कैश पड़ा है जो कि हम यहाँ से चुराने वाले हैं। तो फटाफट से डालते जाते हैं अपने बैग के अंदर सब का सब। तो गाइस जब तक मैं ये सारा का सारा पैसा उठा रहा हूं, आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और अभी तक आपने गुड लक नहीं लिखा तो क्या कर रहे हो यार, फटाफट से गुड लक टू वुल्फ या गुड लक टू फ्रैंकलिन कर दो, क्योंकि बहुत ही ज्यादा जरूरत है। कैसे भी करके हमें वो ऑक्शन जीतना है। तो अगर आप गुड लक लिखोगे तो आपके लक से क्या पता वहां पर कोई बहुत ही ज्यादा अमीर आदमी नहीं आए और मैं वो सूट आराम से खरीद पाऊंगा। लेट्स गो, हमने ये सारा का सारा कैश भी यहां से ले लिया है और थोड़ा सा गोल्ड और कैश यहां पर बचा है। फटाफट से इनको लेते हैं, फिर यहां से निकलते हैं। तो गाइस यार लगभग सारा का सारा पैसा हमने डाल लिया है और ये बिल्कुल डन हो चुका है। अब यहां से बाहर निकलने की बारी आ चुकी है। हमने इस पूरे बैंक को लूट लिया और हमें बहुत सारा पैसा भी मिल चुका है। अब यहां से बाहर निकलने की बारी आ चुकी है। तो चलो यार फटाफट से इस बैंक से बाहर निकलते, बाय बाय। और ये पुलिस वाला कहां से गया, तेरी तो ये ले। इस पुलिस वाले को तो मार दिया और मेरी गाड़ी भी यहाँ पर रेडी है। ये गाड़ी मैंने पहले यहाँ पर एक जने को बोली थी खड़ी करने के लिए, ताकि हम इन सब लोगों को हवा में उड़ा पाए और पुलिस एस्केप करवा पाए। मुझे पता था पुलिस आने वाली है, तो इसलिए मैं पहले से तैयार था। इनको हम उड़ाते उड़ाते जाएंगे, कोई भी हमें नहीं पकड़ सकता, क्योंकि इस गाड़ी के सामने कोई नहीं टिक सकता। तो गाइस पैसा तो हमने सारा का सारा उठा लिया है और ऑक्शन में भी हम जाने वाले हैं, पर उससे पहले इस पुलिस वालों को एस्केप करवाना पड़ेगा, वरना ये हमें ऑक्शन में आके परेशान कर सकते हैं। तो जल्दी जल्दी पुलिस एस्केप करवाते हैं ताकि हम उस ऑक्शन में जाके वो वुल्फ का सूट खरीद सके। इन पुलिस वालों को कोई बताओ मैं इस लॉस सैंटोस को बचाने के लिए ये सब कर रहा हूँ और ये लोग मुझे ही मार रहे हैं। ये क्या, मेरा टायर पंचर कर दिया, तेरी तो ये ले, एक और टायर पंचर हो जाएगा। मुझे जल्दी से जल्दी एस्केप करवाना पड़ेगा उससे पहले कि वो ऑक्शन खत्म हो जाए। तो गाइस अभी किसी को नहीं पता मैं कहां पर हूं। पुलिस यहाँ पे एस्केप लगभग हो ही चुकी है और हम सीधा इधर से ऑक्शन जाने वाले हैं, वो भी गाड़ी चेंज करके। लेट्स गो, फटाफट से ऑक्शन पर चलते हैं। तो गाइस सर पुलिस एस्केप करवा के हम लोग आ चुके हैं वापस से ऑक्शन पे। चालू तो नहीं हुआ ना?
मित्रों ऑक्शन होता है शुरू।
गाइस सर बिल्कुल सही टाइम पे मैं आ चुका हूँ। एक सेकंड, आयरन मैन, अरे ये आयरन मैन यहाँ पर क्या कर रहा है?
जो तुम कर रहे हो मैं वही कर रहा हूँ, ऑक्शन में सब खरीदने आया हूँ।
और एक गाइस सर आपको तो पता ही है आयरन मैन के पास कितना ज्यादा पैसा है, वो तो ये सब का सब खरीद लेगा। मुझे कुछ करना पड़ेगा।
मित्रों सबसे पहला ये हाथी तो कौन खरीदना चाहेगा एक लाख रुपए में?
मैं खरीदूंगा दो लाख।
आयरन मैन ने दो लाख बोला है, और किसी को खरीदना है?
मैं ही खरीदेगा तीन लाख।
मित्रों तीन लाख, तीन लाख एक, तीन लाख दो, मित्रों आयरन मैन ने पांच लाख बोल दिया, क्या कोई खरीदना चाहेगा?
पांच लाख।
पांच लाख एक, पांच लाख दो, पांच लाख तीन। आयरन मैन ये हाथी तुम्हारा हुआ।
बहुत बढ़िया हाथी मेरे साथी, तुम मेरे हो गए।
गाइस सर अभी आयरन मैन ने वो हाथी खरीद लिया और मुझे पता है इसके पास बहुत पैसा है, तो मुझे इसके पैसे खर्च भी करवाने पड़ेंगे। अब देखो मैं क्या करता हूं।
मित्रों अब बारी इस पांडा की, क्यूट क्यूट पांडा, और इसका प्राइस है पांच लाख।
मैं छह लाख दूंगा।
ओके आयरन मैन छह लाख एक।
मैं एक मिलियन दूंगा।
मित्रों एक मिलियन, एक मिलियन एक।
मैं 1.5 मिलियन दूंगा।
वाह मित्रों
मैं दो मिलियन दूंगा।
मैं तीन मिलियन।
मैं चार मिलियन।
अरे ये क्या हो रहा है? मैं पांच मिलियन दूंगा।
मैं छह मिलियन दूंगा।
अरे ये लड़का कौन है, मुझे क्यों परेशान कर रहा है? मैं पूरे के पूरे दस मिलियन दूंगा।
मित्रों ये आज की सबसे बड़ी बिड है, दस मिलियन एक, दस मिलियन दो, दस मिलियन तीन। ये हाथी होता है आयरन मैन का।
हा हा हा, बच्चे मेरे सामने मत आना, ये सब का सब मेरा होने वाला है और वो वुल्फ भी।
तो गाइस सर मेरा प्लान थोड़ा सा तो काम कर गया, मैं उसको खरीदने नहीं वाला था, मुझे बस उसका प्राइस बढ़ाना था, पर अब अब हमें ये वुल्फ कैसे भी करके खरीदना पड़ेगा।
मित्रों अब बारी आ चुकी है इस वुल्फ की। ये वुल्फ बहुत ही खतरनाक है और इसका प्राइस है एक करोड़ रुपए।
मैं दो करोड़ दूंगा।
मैं तीन करोड़ दूंगा।
मैं चार करोड़।
मैं पांच करोड़।
छह करोड़।
सात करोड़।
आठ करोड़।
नौ करोड़।
मैं पूरे बीस करोड़ दूंगा।
क्या बीस? नौ के बाद बीस तो ना आता है।
हा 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 बच्चे, मैं जीत कर आऊंगा।
नहीं, मैं तुझे ये नहीं, नहीं दे सकता। मैं पूरे तीस करोड़ रुपए दूंगा।
क्या तीस करोड़? इस बच्चे के पास तीस करोड़ है। आ, क्या करूं क्या करूं?
आयरन मैन अपने घर चले जाओ, ये तो मेरा ही होने वाला है।
अच्छा ठीक है, अगर तुम्हें लगता है मैं पीछे हो जाऊंगा तो तुम गलत हो। मैं इसके पचास करोड़ दूंगा।
मित्रों पचास करोड़ एक, पचास करोड़ दो।
नहीं नहीं नहीं, मैं ये नहीं होने दे सकता। मैं इसके सौ करोड़ दूंगा।
क्या सौ करोड़?
हाँ सौ करोड़।
मित्रों सौ करोड़ एक, सौ करोड़ दो, सौ करोड़ तीन, सोल्ड। ये वुल्फ हुआ इस ब्लू एलियन का।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो सारा का सारा गोल्ड और सारा कैश मैंने इनको दे दिया है। मैंने सोचा थोड़ा बैंक में से बचा के अपने पास रख लूंगा, पर इतना ज्यादा इसने प्राइस बढ़ा दिया कि मुझे सारे के सारे पैसे इनको देने पड़ रहे हैं। तो अंकल हमारा काम यहाँ पर हो चुका है, ये वुल्फ बन चुका है मेरा। और आखिरकार हम लोग अपग्रेड होने वाले हैं एक और खतरनाक से वुल्फ में। और गाइस आप देख सकते हो हम लोग अपग्रेड हो चुके हैं इस खतरनाक से वेयर वुल्फ में। गाइस मैंने कभी सोचा नहीं था हम उस छोटे से प्यारे से वुल्फ से इतने खतरनाक वुल्फ बन पाएंगे। अब देखो लग रहा हूं ना एकदम खतरनाक वुल्फ, और हमारी पावर्स भी बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी है। या हम सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो चुके हैं। और आप देख सकते हो उस इविल वुल्फ के बच्चे इधर यहाँ पर घूम रहे हैं। तुम लोग पूरे लॉस सैंटोस को खत्म करना चाहते हो, मैं ऐसा नहीं होने देने वाला। मैं तुम सबको खत्म कर दूंगा, निकलो यहाँ से। तो गाइस मेरे में इतनी शक्तियां तो आ चुकी है, मैं उस इविल वुल्फ के बच्चों को खत्म कर सकता हूं, पर हमें उसके बच्चों को नहीं खत्म करना, हमें उसको खत्म करना पड़ेगा। उसके लिए और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा। तो चलो फटाफट से चलते हैं और भी ज्यादा अपग्रेड होते हैं ताकि ताकि हम उस इविल वुल्फ को खत्म कर पाए जो कि पूरे लॉस सैंटोस को खत्म करना चाहता है। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, फटाफट से लाइक करो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि आप सभी को लाइक और सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी हमारे चांसेस बढ़ने वाले हैं उस वुल्फ को हराने के। तो फटाफट से लाइक और सब्सक्राइब करो और हम चलते हैं अपग्रेड होने। गाइस आपको याद होगा मैंने आपको बोला था कि मैं आज तक कभी माउंट चिलियाड नहीं चढ़ पाया, पर आज हम चढ़ने वाले हैं क्योंकि गाइस अगला अपग्रेड हमें माउंट चिलियाड के ऊपर मिलने वाला है। और यही वो जगह है जहां से ये सब शुरू हुआ था। वो अंडा मुझे यहाँ पर मिला था और उसके बाद तो आपको पता ही है क्या क्या हो गया। चलो फटाफट से ऊपर चढ़ जाते हैं और इतनी जल्दी मैं आज तक कभी ऊपर नहीं पहुंचा, इतना जल्दी तो हम प्लेन पे ही भी नहीं पहुंच सकते, पर अभी हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं अपग्रेड होने के लिए इस ड्राइंग मैजिक बोर्ड की मदद से। ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर हम एक ऐसा वुल्फ बनाने वाले हैं जो कि इस वाले वुल्फ से भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक होगा, तभी हम अपग्रेड हो पाएंगे एक दुनिया के सबसे खतरनाक वुल्फ में और उस इविल वुल्फ को हरा पाएंगे। तो मैजिक बोर्ड हमारे साथ में, फटाफट से इसको ड्रॉ करते हैं। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर तो हम आ चुके हैं। हमें इस पर एक खतरनाक सा वुल्फ बनाना है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक होना चाहिए। तो फटाफट से उसके फेस से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम उसका फेस बनाने वाले हैं और वुल्फ का फेस बनाना कितना ज्यादा मुश्किल होता है अभी आपको पता चलने वाला है। बस यहाँ पर हम उसका फेस बनाएंगे और यहाँ पर हम उसको बड़े बड़े कान देंगे क्योंकि वुल्फ के बड़े बड़े कान होते हैं, तो यहाँ पर उसको कान दे दिए। अब इसकी बाकी की बॉडी बनाई जाए। ये वुल्फ नॉर्मल वुल्फ से बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है और बहुत ही ज्यादा पावरफुल भी। तो हमको ये चीज याद रख के इस वुल्फ को बनाना है। अब फटाफट से यहाँ पर इसका हाथ हमने बना दिया, यहाँ पर अंगुलियां भी बना देंगे और यहाँ पर इस खतरनाक से हाथ को करते हैं कंप्लीट। अब इस साइड में बिल्कुल सेम, यहाँ पर जाएंगे शोल्डर, यहाँ पर बनेंगे इसके डोले शोले, यहाँ पर इसकी एक खतरनाक पावर सोर्स बनने वाला है जो कि आपको बाद में पता चलेगा। और यहाँ पर बन गया इसका हाथ और इसके डोले शोले भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो गाइस सर इसके हाथ यहाँ पर बन चुके हैं। अब बारी अब बारी बाकी की बॉडी बनाने की। फटाफट से इसकी बाकी की बॉडी बनाते हैं ताकि हम इसको जल्दी से रियल लाइफ में ला सकें और इस पूरे लॉस सैंटोस को बचा पाए। ये सब हुआ मेरी वजह से था और खत्म भी मैं ही करूंगा, इसलिए हमें बहुत ही ज्यादा खतरनाक वुल्फ बनाना पड़ेगा। तो फटाफट से यहाँ पर लेकर जाते हैं, इसके बड़े बड़े पैर इसको दे देंगे और यहाँ पर जाएंगे और दूसरा पैर भी हमने यहाँ पर बना दिया। तो गाइस सर दोनों के दोनों पैर यहाँ पर बन चुके हैं। अब इस वुल्फ में बाकी की चीजें भी ऐड कर देते हैं, जैसे कि इस वुल्फ के एब्स, चाहे कितना भी खतरनाक हो दिखने में और भी ज्यादा खतरनाक हमारा वुल्फ होना चाहिए। अब इसके यहाँ पर थोड़ी और डिजाइन हम बनाने वाले ताकि और भी ज्यादा पावरफुल लगे और इसकी शक्तियां भी और भी ज्यादा पावरफुल हो जाए। तो फटाफट से यहाँ पर कर देते हैं। ये वाला वुल्फ दुनिया का सबसे खतरनाक वुल्फ हो सकता है। जब ये पूरा बन जाएगा तभी पता चलेगा ये कितना खतरनाक है। अब इसकी फटाफट से हम बनाएंगे छोटी छोटी आंखें। ये वुल्फ की आंखें बहुत ही छोटी होती है और नाक तो उससे भी छोटी, पर उसका जो मुंह है वो बिल्कुल भी छोटा नहीं होता। सबसे बड़ा मुंह हम इसका बनाने वाले हैं और उसके अंदर देंगे बड़े बड़े दांत, यहाँ पर छोटे छोटे छोटे, फिर यहाँ पर बड़े। ये देखो ये वुल्फ कितना ज्यादा खतरनाक लगने लग चुका है, पर जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो और भी ज्यादा खतरनाक लगने वाला है। तो फटाफट से इसको यहाँ पर डिजाइन दे देते हैं। ये वुल्फ सही में बहुत ही खतरनाक बनने वाला है। तो गाइस यहाँ पर हमारा वुल्फ कंप्लीट हो चुका है। इसको बाल वाल भी दे दिए जाए क्योंकि बिना वुल्फ क्योंकि बिना बाल के ये वुल्फ बिल्कुल अच्छा नहीं लगने वाला। तो ये यहाँ पर हो चुका है डन। अब इसके अंदर फटाफट से कलर करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे गोल्डन कलर जो कि होने वाला है इसके हाथों में। मैंने आपको बोला था इसके अंदर बहुत ही खतरनाक पावर्स है। उसके बाद ब्लू कलर लेके हम इसके यहाँ पर कर देंगे, उसके बाद डार्क ग्रे इधर, फिर उसके बाद लाइट ब्लू, फिर उसके बाद ये कलर लेके हम इसके पूरे के पूरे फेस और इसके पैरों में हम करने वाले हैं यहाँ पर। और ये डार्क ब्लू इसकी पैंट में, और ये और इसके ब्राउन इसकी चड्डी में और ग्रे इसकी बेल्ट में। तो गाइस मुझे तो ये बहुत ही खतरनाक लगने लग चुका है। जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो ये और भी ज्यादा खतरनाक लगने वाला है। इसके फटाफट से कान में भी कर देंगे। और अब बारी इसके दांत की। दांत में होगा लाल कलर, क्योंकि लाल कलर के बिना दांत लगते नहीं है खतरनाक। तो फटाफट से कर देते हैं सारे के सारे दांत में कलर। ये लाल कलर के दांत भी पूरे के पूरे रेडी हो चुके हैं। अब हम जाएंगे इसमें ऑरेंज कलर लेके इसके हाथ में थोड़ी सी डिजाइनिंग कर देंगे ताकि ये और भी ज्यादा खतरनाक लगने लग जाए। तो फटाफट से कर देते हैं। इसकी पावर्स, इसकी जो सारी की सारी पावर्स है वो इन्हीं हाथों की वजह से मिल रही है, तो इसको खतरनाक बनाना तो बनता है। तो ये हो गया डन। अब थोड़ा थोड़ा अब थोड़ा इसकी बॉडी पर भी ये स्प्रे कर दिया जाए ताकि ये और भी ज्यादा खतरनाक लगने लग जाए। तो गाइस हमारा वुल्फ यहाँ पर पूरा का पूरा रेडी हो चुका है लड़ने के लिए और ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। तो गाइस फटाफट से इसकी हम तो गाइस फटाफट से इसकी पावर बढ़ा दी जाए। हम इधर करने वाले पावर इनटू वन थाउजेंड ताकि ये और भी ज्यादा पावरफुल हो जाए और इसको फटाफट से रियल लाइफ में लाते हैं, देखते हैं ये कैसा लगने वाला है। एक सेकेंड, इसकी आंखों में तो मैं कलर करना भूल गया। येलो कलर की इसकी आंखें, ब्राउन कलर की इसकी नाक। अब हम इसको लाएंगे रियल लाइफ में और ये पेंटिंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने। और गाइस अभी आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है और हमारी पावर्स बढ़ चुकी है बहुत ही ज्यादा, क्योंकि ये वाला वुल्फ सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और फाइनली मैं एक ऐसा वुल्फ बन चुका हूं जो कि उड़ भी सकता है। आज तक ऐसा कोई वुल्फ नहीं आया था जो उड़ सकता है, पर मैं उड़ सकता हूं और ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। हम इतनी जल्दी उड़ के लॉस सैंटोस में भी आ गए। वो देखो कितना ज्यादा दूर है माउंट चिलियाड। तो गाइस धीरे धीरे हम बहुत ही ज्यादा खतरनाक लेवल पर आ चुके हैं। शुरुआत हमारी बहुत ही अजीब से वुल्फ से हुई थी, पर अब हम एक बहुत ज्यादा ताकतवर वुल्फ बन चुके हैं। अब मेरे सामने कोई नहीं टिक सकता सिर्फ आए एक जने के, जो कि है इविल वुल्फ, क्योंकि वो कितना ज्यादा बड़ा है साइज में। हमें एक खतरनाक बड़ा वुल्फ चाहिए जो कि कम से कम इस बिल्डिंग जितना बड़ा हो, और मैं इस बिल्डिंग जितना तो बिल्कुल भी नहीं हूं। इसलिए हम एक जाने वाले हैं फाइनल अपग्रेड के लिए, जिसमें हम इस बिल्डिंग से भी बड़े बनने वाले हैं और उस खतरनाक से इविल वुल्फ को खत्म करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के चलते हैं एक बड़ा और खतरनाक वुल्फ बनने। Let's go.
तुम लोगों का स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। ये चैलेंज में जो भी जीतेगा मैं उसको अपग्रेड करेगा, और वो हल्क भी हो सकता है और वो ये कुत्ता भी हो सकता है।
अरे मैं कितनी बार बोलूं, मैं कुत्ता नहीं वुल्फ हूं, वुल्फ हूं, वुल्फ हूं।
मुझे तो तुमने पहली बार ही बोला है, अब ज्यादा बातें मत करो क्योंकि हम इस चैलेंज को शुरू करने वाले हैं। तो तुम्हें अपनी अपनी गाड़ी को लेकर जाना है, इन सारे ऑब्स्टिकल से क्रॉस करते करते इस टनल में जाना है, बॉल से बचते, फैन से बचते बचते जाके इधर जंप करना है और यहाँ पर फुल स्पीड में सारे ऑब्स्टेकल से बचते बचते जाना है। और याद रखना ये बहुत ही ज्यादा हार्ड होने वाला है। और फिर यहाँ से बचते बचाते ये सब तोड़ते तोड़ाते तुम जाने वाले हो फिनिशिंग लाइन पर। और इस गोल चक्कर यानी फिनिशिंग लाइन पर जिसको मिलेगी ये ट्रॉफी मैं उसको अपग्रेड करूंगा। तो क्या तुम तैयार हो अपग्रेड होने के लिए?
मुझे इस कुत्ते का नहीं पता, पर मैं बिल्कुल रेडी हूँ इस चैलेंज को जीतने के लिए। लेट्स गो, जल्दी जल्दी चलते हैं और ये चैलेंज जीत जाते हैं।
एक तो मैंने बोल दिया मैं वुल्फ हूँ, पर इनको पता नहीं है क्योंकि ये पढ़े लिखे नहीं है। पर आप सबको पता है कि मैं कितना खतरनाक वुल्फ हूँ, तो फटाफट से comment में लिख दो गुड लक टू वुल्फ और बैड लक टू हल्क, क्योंकि मैं नहीं चाहता ये ये चैलेंज जीते। ये चैलेंज सिर्फ एक ही जना जीत सकता है और वो हूं मैं।
सपने मत देख बच्चे, ये चैलेंज मैं ही जीतूंगा। हा हा हा, ये देख मैं कितना पास पहुंच गया हूँ।
अभी तो ये आधा चैलेंज भी इसने कंप्लीट नहीं किया। तो गाइस अगर आप चाहते हो ये हल्क जल्दी से जल्दी गिर जाए तो फटाफट से comment कर दो बैड लक टू हल्क, क्योंकि इसकी गाड़ी ऑलरेडी आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है और ये गिरते गिरते जा रहा है।
नहीं नहीं, मैं नहीं हार सकता, मैं नहीं हार सकता।
पर मुझे लगता है अभी तू हारने वाला है। तो गाइस फटाफट से comment कर देना बैड लक अगर अभी तक नहीं किया तो। और आप अगर चाहते हो कि मैं यानी वुल्फ यानी फ्रैंकलिन जीत जाए तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। और ये सीधा गया नीचे।
नहीं।
तो गाइस सर अभी बारी आ चुकी है मेरी। तो मैं बोल रहा था अगर आप चाहते हो मैं जीत जाऊं तो मेरा, अगर आप मेरा लक बढ़ाना चाहते हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो नहीं किया है तो। और हम जाने वाले हैं इस खतरनाक सी लैम्बोर्गिनी में सारे के सारे ऑब्स्टेकल क्रॉस करते करते कर रहे हैं। मेरी गाड़ी कहां जा रही है? सारे ऑब्स्टेकल को क्रॉस करके हमें इस चैलेंज को कैसे भी करके जीतना है। तो लेट्स गो, फुल स्पीड में चलते हैं, सारी बॉल्स को उड़ाते उड़ाते और इन सारे कंटेनर से बचते बचाते। ये कंटेनर तो मुझे टच भी नहीं कर सकते, मैं तो इनके आराम से ऊपर से निकल गया। फटाफट से जंप करते हैं और हम यहाँ पर आ चुके हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो फुल स्पीड में मैं जाता जा रहा हूँ और यहाँ पर हल्की गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हुई थी और मेरी तो यहाँ पर उल्टी हो चुकी है। पर फटाफट से सीधी कर लेते हैं, फिर से उल्टी हो गई, फिर से सीधी हो गई, फिर से उल्टी हो गई। क्या चल रहा है ये? मुझे अपनी गाड़ी को सीधा सीधा चलाना पड़ेगा वरना मैं कभी भी हार सकता हूँ। और अभी यहाँ पर बिल्कुल बैलेंस आ चुका है, आराम आराम से चलेंगे। हमें ये चैलेंज कैसे भी करके जीतना है। तो लेट्स गो, फटाफट से चलते हैं, इस टारगेट बोर्ड को फाड़ेंगे। हट जाओ फिनिशिंग लाइन, मैं आ रहा हूं, बचाओ मुझे। और ये क्या, मैं तो बिल्कुल फिनिशिंग लाइन पे आ गया। तो गाइस आप देख सकते हो हमने एकदम परफेक्ट लैंडिंग कर ली है फिनिशिंग लाइन पर और इस ट्रॉफी के पास हम आ चुके हैं क्योंकि ये ट्रॉफी हो चुकी है मेरी। लेट्स गो।
बहुत बढ़िया बच्चे, तुम चैलेंज जीत गए। इसका मतलब तुम होने वाले हो अपग्रेड दुनिया के सबसे खतरनाक वुल्फ में।
जल्दी जल्दी कर दो, आखिरकार हमारा सपना पूरा होने वाला है दुनिया का सबसे खतरनाक वुल्फ बनने का, तो जल्दी से कर दो। और गाइस आप देख सकते हो अभी मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से वुल्फ में, और ये वुल्फ सही में बहुत ही ज्यादा बड़ा और खतरनाक है, जैसा कि मुझे चाहिए था। आप देख सकते हो मैं कितना ज्यादा बड़ा हूँ, मेरे नाखून कितने ज्यादा बड़े हैं और मेरी पावर्स तो उससे भी ज्यादा खतरनाक है। अब हम जाके उस ईविल वुल्फ से लड़ने वाले हैं और उसको बताने वाले हैं कौन है सबसे ज्यादा ताकतवर वुल्फ। लेट्स गो, जल्दी जल्दी चलते हैं और उसको खत्म करते हैं।
हा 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 हा, मैंने कभी नहीं सोचा था मेरे से लड़ने कोई आएगा, पर तुम आ गए।
मैं तेरे से लड़ने नहीं, मैं तुझे खत्म करना है, क्योंकि तू मेरे सामने एक चूजा है।
बच्चे ढंग से बात कर, मैंने तुझे जिंदा इसलिए छोड़ा ताकि तू बच जाए, पर तू नहीं मानता तो आज मैं तुझे खत्म कर दूंगा।
वो तो पता चल ही जाएगा कौन किसको खत्म करेगा। मेरे पास पावर ज्यादा है और मैं तेरे से बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली हूँ।
तो आ जाओ फिर, देखते कौन किससे शक्तिशाली है। मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, ये ले। हा हा हा, मैं आज तुझे खत्म करके रहूंगा। मैंने तुझे एक मौका दिया, अब और कोई मौका नहीं।
मुझे तेरे मौके नहीं चाहिए, मैं तुझे बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। अगर तुझे लगता है तू जिंदा बच जाएगा तो मैं नहीं छोड़ने वाला तेरे को। ये ले।
ओ, ये क्या कर रहे हो?
मेरे पास बहुत ही खतरनाक खतरनाक पावर्स है। मैं तेरी तरह कमजोर वुल्फ नहीं, मैं बहुत ही ज्यादा पावरफुल वुल्फ हूँ।
फिर भी मैं तुम्हें खत्म करके रहूंगा।
इसकी ऐसी की तैसी, ये ले। तो काइजर मैं तो इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला, आज तो इसको खत्म करके रहूंगा। ये ले लेजर खा। ये क्या?
हा हा हा, तुम्हें लगता है तुम मुझे रेजर से मार दोगे? तो नहीं, मैं तुम्हें खत्म करूंगा। रुक जाओ, कहाँ भाग रहे हो?
मैं भाग नहीं रहा, मैं तुझे पीछे जाके मारने वाला हूँ। ये ले।
आ, मुझे बचाओ।
मैंने तुझे पहले ही बोला था तू मेरे सामने बहुत ही ज्यादा कमजोर है और इसीलिए हमने इसकी हालत कर दी है बिल्कुल खराब और हम बन चुके हैं बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाले वुल्फ। इसको अपने साथ लेकर जाएंगे सीधा पानी के पास।
रुक जाओ, मेरी बात सुनो, हम लॉस सेंटोस को आधा आधा कर लेते।
मुझे आधा नहीं चाहिए।
तो पूरा तुम रख लो, पर मुझे छोड़ दो।
ना मुझे आधा चाहिए ना मुझे पूरा। मैं तुझे फेंक के आऊंगा पानी के अंदर ताकि मैं इस लॉस सेंटोस को बचा सकूं। और जो और जितना भी तूने लॉस सेंटोस वालों को परेशान किया है पानी में जाके सबको बताइए। तो काइजर इस वुल्फ को तो हमने यहाँ से फेंक दिया और ये वापस कभी भी नहीं आ पाएगा क्योंकि हमने इसको हमेशा के लिए खत्म कर दिया है और हम बन चुके हैं दुनिया के सबसे खतरनाक वुल्फ। हमने शुरुआत करी थी बहुत ही प्यारे से वुल्फ से, पर अब हम बहुत ही खतरनाक हो चुके हैं और हमने लॉस सेंटोस को पूरा का पूरा बचा लिया है। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं की वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन पे वापस जाके ज्वाइन फॉलो कर लेना। और गाइस हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।